प्यारे दोस्तों, ओम नमा शिवाई, एक मार्मिक विशे पर चर्चा, विदाई, विदाई अनुष्ठान है जो आल विदाई को संदर्वित करती है। जीवन के बीच संतुलन बनाए रखने के लिए। यह शादी के दिन के सबसे भावुक्षनों में से एक है। जब हम भारतिय शादियों के बारे में सोचते हैं, तो हम विस्तृत, भव्य व्यवस्था और अद्वितिय अनुष्ठानों के अलावा कुछ भी उम्मीद नहीं कर सकते हैं। विश्य श्रूप से एक हिंदू शादी समारोह शुरू होता है और समारोहों और अनुष्ठानों के साथ समाप्थ होता है, जहां परिवार और दोस्तों के साथ आने के लिए इच्छा और अपनी नई शुरुवात के लिए जूड़े को आशिरवात देते हैं। आप अनुष्ठान और समारोह के बिना एक भी शादी की कल्पना नहीं कर सकते। परिवार के अधिकांच सदस्यों के साथ साथ दूलहाद दूलहन विभ्यन अनुष्ठानों को करने में व्यस्त रहते हैं। शादी भी एक दिन है जहां भावनाओं की श्रिंखला आपस में जुड़े हुए हैं। विवाह की यादे खास होती हैं और हमेशा के लिए बनी रहती हैं। ये एक ऐसी स्मृती है की खुशी और दुख की भावनाएं मिश्रित हैं विदाई अनुष्ठान विवाह के बाद का समारोह है। विदाई को विदाई के नाम से भी जाना जाता है जिसके आधार पर अनुष्ठान मनाया जा रहा है। कोई फर्थ नहीं परता कि उसके ससुराल और उसके मात्र ग्रह के बीच कितनी दूरी है। लगभग हर दुलहन विदाई के दौरान रोती है। बेशक, अपने माता-पिता और उसके परिवार से अलग होने का विचार निश्चित रूप से दिल दहला देने वाला है। विदाई समारोह कैसे आगे बढ़ता है। एक बार शादी की सभी रिसमें खत्म हो जाने के बाद परिवार और रिष्टेदार दुलहन के साथ शादी स्थल से बाहर निकलते हैं। माता-पिता अपनी बेटी को थामे हुए इस खशन का नित्रित्व करते हैं। वे दूलही से अनुरोथ करते हैं कि वो उनकी बेटी की देखभाल करें और हमेशा अपनी वैवाहे क्यात्रा में उसका समर्थन और मार्ग दर्शन करने के लिए वहां रहें। दहलीज को पार करने से पहले, दूलहन अपने माता-पिता के घर की और अपने सिर की ऊपर से तीन बार चावल और सिक्कों की एक मुठी पिक्ती है। इस रस्म में दूलहन उसे इतना प्यार और देखभाल के साथ देने और जीवन के हर पड़ाव पर उसका साथ देने की प्रती दूलहन अपने माता-पिता के लिए कृतग्यता का जाहित करती है। में जोड़ा कदम देखता है और उनकी अंतिम विदाई शुरू होती हैं। दुलहन के भाय और चचेरे भाय अपनी किस्मत की कामना करने और वैवाहेक जीवन की अपनी नई यात्रा की और दमपती को आगे बढ़ाने और जीवन में सुख समृद्धी के रूप में कार को पीछे से धकेलते हैं। विदाई समारोह का क्या महत्व है? विदाई समारोह विवाह समारोह के अंतिम चरन का प्रतीक है। वह उन्हें अपने नए घर के लिए विदा कर रहे होते हैं। अपने माता-पिता के घर हमेशा स्वस्थ, धन्वान और समृद्ध बने रहने की कामना करने वाली दुलहन का प्रतीक है। यह अनुष्थान पतनी के रूप में दुलहन के नव जीवन की शुरूआत का भी प्रतीक है। विदाई अविवादा स्पाद रूप से किसी भी शादी का सबसे भावुक हिस्सा है। यह सच का क्षण है। दूसरे पहलू पर विदाई एक खुशी का भी खशन है कि यह पती और पतनी के रूप में दमपती के जीवन की शुरूआत है। यह शादी के दिन के सबसे भावुक शनों में से एक है। जब हम भारतिय शादियों के बारे में सोचते हैं, तो हम विस्तृत, भव्य व्यवस्था और अद्वितिय अनुष्ठानों के अलावा कुछ भी उम्मीद नहीं कर सकते हैं। परिवार के अधिकांश सदस्यों के साथ साथ दूलहाद दुलहन विव्यन अनुष्ठानों को करने में व्यस्त रहते हैं। शादी भी एक दिन है जहां भावनाओं की श्रिंखला आपस में जुड़े हुए हैं। विवाह की यादे खास होती हैं और हमेशा के लिए बनी रहती हैं। ये एक ऐसी स्मिती है की खुशी और दुख की भावनाएं मिश्रित हैं विदाय अनुष्ठान विवाह के बाद का समारोह है। विवाह की रिस्में पूरी होने के बाद इसका नमब आता है। कन्यादान समारोह के दौरान दुलहन का पिता अपनी बेटी के हाथ दूलहे को देता है, प्रतिकात्मक रूप से, हालां की विदाय बेटी के लिए आधिकारिक सेंड ओफ है। विदाय को विदाय के नाम से भी जाना जाता है, जिसके आधार पर अनुष्ठान मनाया जा रहा है। कोई फर्थ नहीं पढ़ता कि उसके ससुराल और उसके मात्र ग्रह के बीच कितनी दूरी है, लगभग हर दुलहन विदाय के दौरान रोती है। बेशक, अपने माता-पिता और उसके परिवार से अलग होने का विचार निश्चित रूप से दिल दहला देने वाला है। विदाय समारोह कैसे आगे बढ़ता है। एक बार शादी की सभी रिसमें खत्म हो जाने के बाद परिवार और रिष्टेदार दुलहन के साथ शादी स्थल से बाहर निकलते हैं। माता-पिता अपनी बेटी को थामे हुए इस शन का नित्रित्व करते हैं। वे दूलही से अनुरोत करते हैं कि वो उनकी बेटी की देखभाल करें और हमेशा अपनी वेवाहे क्यात्रा में उसका समर्थन और मार्ग दर्शन करने के लिए वहां रहे। दहलीज को पार करने से पहले, दूलहन अपने माता-पिता के घर की और अपने सिर की ऊपर से तीन बार चावल और सिक्कों की एक मुठी पेक्ती है। इस रस्म में दूलहन उसे इतना प्यार और देखभाल के साथ देने और जीवन के हर पड़ाव पर उसका साथ देने की प्रती दूलहन अपने माता-पिता के लिए कृतग्यता का जाहिर करती है। इसके साथ ही यह रस्म दर्शाता है कि वो अपने माता पिता के घर में हमेशा खुश और सम्रिध बनी रहे इसकी कामना करती है। वो अपने माता पिता को गले लगाती है और अपने आगे के नए जीवन के लिए उनकी वबड़े बुजुर्गों का आशिरवाद लेने के लिए उनकी पैच हूती है। विदाई समारोह में अंतिम अनुष्ठान इस अफसर के लिए एक अच्छी तरह से सजायकार में जोड़ा कदम देखता है और उनकी अंतिम विदाई शुरू होती है। दुलहन के भाय और चचेरे भाय अपनी किस्मत की कामना करने और वैवाहे जीवन की अपनी नई यात्रा की और दमपती को आगे बढ़ाने और जीवन में सुख समृद्धी के रूप में कार को पीछे से धकेलते हैं। जब दुलहे की कार आगे जाती है तो अक्सर दुलहन के परिवार और शादी के महमान अपने जोड़े के नई जीवन की और उसके रास्ते से बुरी शक्ती को भगाने के लिए सड़क पर कुछ सिक्के पेकते हैं। दुलहन के मातापिता ने अपने दामाद के साथ अपनी बेटी को विदाई करते हैं। पतनी के रूप में दुलहन के नव जीवन की शुरुआत का भी प्रतीक है। विदाई अविवादा स्पाद रूप से किसी भी शादी का सबसे भावुक हिस्सा है। यह सच का क्षण है। दूसरे पहलू पर विदाई एक खुशी का भी खशन है कि यह पती और पतनी के रूप में दमपती के जीवन की शुरुआत है। प्यारे दोस्तों, ओम नमः शिवाए, एक मार्मिक विशे पर चर्चा, विदाई, विदाई अनुष्ठान है जो आल विदाई को संदर्वित करती है। विदाई समारो एक हिंदू शादी के अंतिम चरण का प्रतीक है जहां दुलहन के माता-पिता अपनी बेटी की विदाई करते हैं। शादी भी एक दिन है जहां भावनाओं की श्रिंखला आपस में जुड़े हुए हैं।